हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ABC coaching चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं माध्यमिक परीक्षा 2019 के विषय गणित के बारे में। तो सबसे पहला जो रहेगा आपका समय रहेगा वो तीन घंटे का रहेगा, ठीक है। और प्राप्तांक जो रहेगा आपका पूरा, यानी कि आपका जो फुल मार्क रहेगा वो अस्सी नंबर का रहेगा। और प्रश्नों की संख्या जो आपकी रहेगी वो तीस प्रश्नों की संख्या रहेगी, ठीक है। सबसे पहले ये है कि आपका जो आ, ये एग्ज़ाम का वो क्वेश्चन रहेगा वो आपका कुछ इस निर्देशांक दिए रहेंगे, आपको निर्देशांक पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद चलिए हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला जो क्वेश्चन है सेशन ए में है वो एक से लेकर दस तक प्रत्येक एक अंक का है, ठीक है। तो यहाँ पे एक नंबर जो है कहता है एक सौ छप्पन को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। दूसरा जो है किसी बहुपद px के लिए y बराबर px के ग्राफ से px के शून्यांकों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए आपका ग्राफ इसमें दिया गया है, शून्यांकों की संख्या आपको बताना है, ठीक है। तो अगला जो क्वेश्चन है तीस, तीसरा नंबर है, कहता है जांच कीजिए कि x into two x plus three, देखिए two x plus three equal to यानी कि बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन एक द्विघात समीकरण है या नहीं, आपको जांच करके बताना है, ठीक है। उसके बाद चौथा है, कहता है मान निकाले। देखिएगा कॉस 48 डिग्री माइनस साइन बयालीस डिग्री है, ठीक है, उसका आपको मान ज्ञात करना है। उसके बाद देखिए पांचवा नंबर है, कहता है समांतर श्रेणी five minus five minus one three और सेवन डॉट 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 के लिए सार्वंतर ज्ञात कीजिए। देखिए आपका एपी जो है माइनस पाँच माइनस एक तीन सात जो दिया है, आपको इसमें ए सार्वंतर ज्ञात करना है, फिर मतलब डी ज्ञात करना है, ठीक है। और जो छठा है कहता है एक यदि दिखेगा यदि एक वृत्त के परिमाप, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हो तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें, ठीक है। सातवां नंबर कहता है दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार अनुपात देखिए चार अनुपात नौ के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। आठवां क्वेश्चन है, कहता है वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को क्या कहते हैं, ठीक है, आपको बताना कि क्या कहते हैं उसको। उसके बाद नमा है, देखिए नमा प्रश्न है, कहता है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपको यहाँ पे रिक्त स्थान दिया हुआ है, कहता है किसी घटना की प्रायिकता से बड़ी, देखिए डैश से बड़ी या उसके बराबर होती है होती है तथा डैश से छोटी या उसके बराबर होती है, ठीक है। उसके बाद देखिए दसवां नंबर कहता है संचयी बारंबारता तथा वर्ग अंतराल के निम्न सीमा के बीच खींची गई आलेख को क्या नाम है, यानी आलेख का क्या नाम है या क्या कहते हैं, ठीक है। इस तरह रहेगा क्वेश्चन, आपको बना लीजिएगा। उसके बाद देखिएगा सेशन बी में है आपका ये ग्यारह से पंद्रह तक रहेगा, वो दो नंबर दो नंबर का रहेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर कहता है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा नौ, देखिए यहाँ पे अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और चार सौ चार का एचसीएफ ज्ञात कीजिए, ठीक है। उसके बाद बारहवां है, कहता है एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः एक बट्टा चार एवं माइनस एक है, ठीक है। उसके बाद देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, देखिए आकृति से रिलेटेड है, ये आपका छठा पॉइंट से यानी त्रिभुज से रिलेटेड है, ठीक है। यानी ये जो आपका किताब से एनसीईआरटी किताब का छठा छठा जो चैप्टर था त्रिभुज, उसी से रिलेटेड है। कहता आकृति में क्यू आर बट्टा क्यू एस बराबर क्यू टी बट्टा पी आर तथा कोण एक बराबर कोण दो है, तो दर्शाइए कि त्रिभुज पी क्यू एस समरूप है त्रिभुज टी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पे देखिए समरूप बताना है कि त्रिभुज टी क्यू आर है। उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है, कहता है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण देखिएगा बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी बराबर सात सेंटीमीटर है, तो कॉस सी ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये आपका त्रिकोणमिति से है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, कहता सिद्ध कीजिए कि वृत्त, देखिएगा सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त की एक किसी, देखिएगा फिर से पढ़ देते हैं कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, ठीक है। देखिएगा सेशन सी में चलते हैं, ये आपका 16 से 25 तक जो प्रश्न रहेगा वो आपका तीन नंबर का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 16 नंबर है, कहता दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक संपूर्णांक टू क्यू यानी कि दो क्यू के रूप में होता है तथा प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक दो क्यू प्लस वन के रूप में होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है, ठीक है। तो देखिएगा इसमें अथवा में और एक दर्शाइए कि फाइव माइनस, देखिए फाइव माइनस रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है। उसके बाद सत्रहवां नंबर है, हल कीजिए यानी कि आपको सॉल्व करना है, ठीक है। X माइनस वाई बराबर तीन, देखिए आपको समीकरण फर्स्ट दे दिया और समीकरण दो में है, कहता है x बट्टा तीन प्लस वाई बट्टा दो बराबर छः। आपको इस दोनों समीकरण में से आपको हल करना है, ठीक। आप कोई भी विधि से इसको हल कर लीजिएगा, ये आपका बहुत आ जाता है, ये विलोपन विधि, तुलनात्मक विधि, अनुपातिक विधि, उसके बाद ब्रज गुणन विधि, ठीक, ग्राफी विधि, कोई भी विधि से आपको इसको हल कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा अठारह नंबर क्वेश्चन है कि ग्राफी विधि द्वारा हल कीजिए। आपको देखिए यहाँ पे अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है सिर्फ कहता है ग्राफी विधि से ही हल करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए उन्नीस नंबर है, दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज है। आपको ये बताना है कि चार के कितने गुणज है, ये एपी से, एपी से है, ठीक है, यानी समांतर श्रेणी से है। इसका देखिए अथवा में और एक क्वेश्चन है, कहता है किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास है, यदि सार्वंतर न है तो इस इसमें कितने पद हैं और इनका योग क्या होगा, यानी कि यानी कि आपको एन, एन, एन निकालना है और एस एन ज्ञात करना है, ठीक है। देखिएगा बीसवां नंबर कहता है सिद्ध कीजिए, आपका देखिए त्रिकोणमिति से है, cot A minus cos A बटा cot A plus cos A बराबर कॉसेक ए माइनस बटा कॉसेक ए प्लस वन, ठीक है।
उसके बाद देखिए इक्कीस नंबर है, एक्स और वाई में एक संबंध ज्ञात कीजिए ताकि बिंदु एक्स वाई बिंदु देखिएगा बिंदु सात एक और तीन पाँच से समदूरस्थ हो। बाईसवां नंबर क्वेश्चन है, बिंदुओं माइनस तीन दस और छः माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु देखिएगा बिंदु माइनस एक छः किस अनुपात में विभाजित करता है, ठीक है, आपको ज्ञात करना है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा अथवा में और एक क्वेश्चन है, कहता है यदि ए माइनस पाँच सात, बी माइनस चार माइनस पाँच, सी माइनस एक माइनस छः और डी चार डी चार पाँच एक सम चतुर्भुज या सॉरी एक चतुर्भुज है, चतुर्भुज ए बी सी डी के शीर्ष है तो इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है, आपको क्षेत्रफल का ज्ञात करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, आधार आठ सेंटीमीटर तथा ऊंचाई चार सेंटीमीटर के एक समद्विबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाओं एक देखिए भुजाएं इस समद्विबाहु त्रिभुज की संगत भुजाओं की वन देखिएगा एक एक पूर्णांक वन बटा दो गुणी हो, यानी कि आपको इसको गुना करना है तो आपका हो जाएगा तीन बटा दो गुणी है, ठीक है, आपको इसमें रचना ज्ञात करना है, रचना बनाना है, ठीक है। देखिए अथवा में है तेईस नंबर का, कहता है कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, केंद्र से आठ सेंटीमीटर दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म की रचना कीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए चौबीस नंबर क्वेश्चन कहता है, देखिए ये आपका प्रायिकता से है, कहता है एक डब देखिए एक बक्से में तीन नीले, दो सफ़ेद और चार लाल कंचे हैं। यदि बक्से में से एक कंचा यादृच्छा निकाला जाता है, यादृच्छा का मतलब होता है कि बिना देखे, ठीक है, मतलब बिना देखे निकाला जाता है, तो उसकी क्या मतलब प्रा देखिएगा प्राथमिकता, या यहाँ पे प्रायिकता यानी प्रायिकता है कि वह कंचा सफ़ेद है, नीला है या लाल है। तो आपको यहाँ पे बारी बारी से बताना है कि सफ़ेद का प्रायिकता कितनी होगी, नीली नीली की प्रायिकता कितनी होगी और लाल की प्रायिकता कितनी होगी, ठीक है। उसके बाद देखिए पच्चीस नंबर है, कहता है कि त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर वाले वृत्त का चाप केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करता है, ज्ञात कीजिए चाप की लंबाई, ठीक है। उसके बाद दूसरा कहता है कि चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा इसका पच्चीस नंबर का अथवा में भी और क्वेश्चन है, कहता है कि देखिए आपका आकृति यहाँ पे इस स्क्रीन पे आपको दिखाई जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे है भुजा चार सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से, <clears throat> ठीक है, प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। वर्ग का जो शेष भाग बचा हुआ है, यानी कि जो आ, कटने के बाद बचा हुआ है, उसका आपका क्षेत्रफल ज्ञात कर देना है, ठीक है।
देखिए खंड डी की ओर चलते हैं तो खंड डी में है ये आपका 26 से लेकर 30 क्वेश्चन यानी चार जो क्वेश्चन रहेंगे वे छः छः अंक का रहेंगे, ठीक है, छः नंबर का रहेगा प्रत्येक का प्रश्न, ठीक है। तो ये 26 नंबर देखिए क्वेश्चन है, <clears throat> कहता है द्विघात समीकरण three x square minus five x plus two बराबर जीरो के मूल्य यदि उनका अस्तित्व हो तो द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका अथवा है दो ऐसे क्रमागत विषम धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग 290 हो, ठीक है। आपको यहाँ पे 290 हो यानी कि आपका ये क्या है, आपका वो चैप्टर का है, ठीक है, तो आप इसको बना लीजिएगा। उसके बाद देखिए सतासवां है, सत्ताईसवां नंबर है, कहता है एक पेडेस्टल के शिखर पर एक एक दशमलव छः मीटर ऊंची मूर्ति लगी लगी है। भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और इसकी बिंदु से पेडेस्टल के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस डिग्री है, तो पेडेस्टल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए अथवा में है, कहता है क्या कि सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और इसके पाद के अवनयन कोण अवनमन कोण पैंतालीस डिग्री है, टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो आपको देखिएगा यहाँ पे प्रश्न दिया आपका, इसका हल निकाल दीजिएगा, ठीक। उसके बाद अट्ठाईसवां नंबर है, कहता है कि सिद्ध कीजिए कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात इनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, ठीक है। आपको इसको सिद्ध कर देना है, ये प्रमेय से है, ठीक है। तो आपका देखिएगा उनतीस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं, कहता है एक खिलौना त्रिज्या, देखिएगा एक खिलौना त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसकी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर आधारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इस खिलौने के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए इसी का अथवा में और एक क्वेश्चन है, कहता है धातु की चादर से बना और ऊपर से खुला एक बर्तन के एक छिन्ना के आकार का है जिसकी ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर है तथा निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्या क्रमशः आठ सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर है। चालीस रुपया प्रति लीटर की दर से इस बर्तन में पूरा भर सकने वाले दूध का मूल्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। आपको मूल्य ज्ञात कर देना है, ठीक है। देखिए तीसवा तीस नंबर क्वेश्चन है और ये आपका मैथ का सबसे लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें देखिए कहता है दिए गए आंकड़ों के माध्य ज्ञात कीजिए। आपको इसमें ये माध्य यहाँ पे आपको आंकड़ा दिया गया जो आपका वर्ग अंतराल और बारंबारता के रूप में दिया, आपको उसमें क्या करना है, माध्य ज्ञात करना है। और अथवा में और एक क्वेश्चन है देखिएगा वही है, तो उसमें कहता है माध्य ज्ञात कीजिए। देखिए माध्य और माध्यक ज्ञात कीजिएगा, ठीक है। और हमारे इस वीडियो में लास्ट में कॉमेंट में ये बताइएगा कि आपका जो Science का एग्ज़ाम गया वो कैसा गया और कैसा टच किया था क्वेश्चन, हमें ज़रूर बताएंगे, ठीक है। और इस वीडियो को लाइक किए लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए।